नमस्कार, आप देख रहे हैं tv dvapara और मैं हूं आपके साथ श्रेया। लेकर आई हूं आज के सबसे अहम मुद्दे पर खबर, maharashtra और झारखंड विधानसभा चुनाव के परिणाम। ये नतीजे जो सिर्फ इन राज्यों की राजनीति को नहीं बल्कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों की तैयारियों को भी नया रूप देंगे। तो आइए जानते हैं अब तक क्या हुआ और भविष्य में क्या हो सकता है। उससे पहले देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए tv dvapara को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को जरूर टैप कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं खबर में आगे, जानेंगे सबसे पहले maharashtra का समीकरण, जहां महायुति का दबदबा बरकरार रहा। इस बार maharashtra में मुकाबला दो गठबंधनों के बीच था, महायुति एनडीए, भाजपा, अजीत पवार गुट की एनसीपी और eknath shinde की नेतृत्व वाली shiv sena, महाविकास अघाड़ी एमवीए, uddhav thackeray की shiv sena यूबीटी, शरद पवार गुट की एनसीपी और congress. वहीं ताजा रुझान क्या कह रहे हैं, क्योंकि महायुति ने एक सौ बावन से एक सौ साठ सीटों पर बढ़त बनाई है और एमवीए को एक सौ तीस से एक सौ अड़तीस सीटों पर ही संतोष करना पड़ सकता है। वहीं भाजपा की नेतृत्व क्षमता और तीनों दलों का संगठित वोट बैंक महायुति की सफलता का कारण बना है। अब क्या है जीत के कारण, नजर डालेंगे। नंबर वन, ग्रामीण और शहरी संतुलन। भाजपा ने अपने संगठित नेटवर्क से ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन किया। नंबर टू, अजीत पवार की रणनीति। किसानों और सहकारी क्षेत्र में उनके काम ने उन्हें इस वर्ग का समर्थन दिलाया। थ्री, मराठी वोट बैंक का रुख। शिंदे गुट ने अपनी पकड़ बनाए रखी और मराठी जनता का समर्थन प्राप्त किया। बात करेंगे विपक्ष क्यों पिछड़ा, क्योंकि महाविकास अघाड़ी की कोशिशों के बावजूद गठबंधन में अंदरूनी मतभेद और साझा दृष्टिकोण की कमी उन्हें भारी पड़ी है। वहीं अब बात करते हैं झारखंड में कांटे की टक्कर की, कौन वहां जीतेगा बाजी, क्योंकि झारखंड की राजनीति में यह चुनाव एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच सीधा मुकाबला था। एनडीए bjp प्लस यानी कि भाजपा और उसके सहयोगी दल, इंडिया गठबंधन, झारखंड मुक्ति मोर्चा, जेएमएम, congress और आरजेडी। अब तक की क्या स्थिति है, नजर डालते हैं। एनडीए को बयालीस से अड़तालीस सीटें मिलती दिख रही हैं, वहीं इंडिया गठबंधन अड़तीस से तैंतालीस सीटों पर पकड़ बनाए हुए है। झारखंड की राजनीति में ये परिणाम सत्ता परिवर्तन का संकेत दे सकता है। वहीं चुनौतियां क्या रही हैं? नंबर वन, भाजपा का विकास मॉडल। भाजपा ने जनजातीय और ग्रामीण क्षेत्रों में विकास योजनाओं पर ध्यान केंद्रित किया। नंबर टू, सोरेन सरकार की लोक लुभावन नीतियां। हेमंत सोरेन ने स्थानीय मुद्दों पर वोटरों को साधने की कोशिश की, लेकिन भ्रष्टाचार के आरोप और रोजगार के सवाल ने उनकी स्थिति कमजोर कर दी।
अब क्या होगा आगे, क्योंकि झारखंड में यदि एनडीए स्पष्ट बहुमत नहीं पाता है तो गठबंधन की राजनीति और जोड़ तोड़ का खेल देखने को मिलेगा। वहीं दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार चौबीस तक क्या क्या बदला है नजर डालेंगे, क्योंकि maharashtra में बदलाव दो हज़ार उन्नीस में भाजपा शिवसेना गठबंधन ने बहुमत हासिल किया था। साथ ही लेकिन मुख्यमंत्री पद पर खींचतान के चलते शिवसेना ने congress और एनसीपी के साथ गठजोड़ कर सरकार बनाई। अब इस बार शिंदे गुट के नेतृत्व में शिवसेना का समर्थन भाजपा के पक्ष में गया और अजित पवार ने एनसीपी के साथ महायुति को मजबूत किया। झारखंड का परिदृश्य दो हज़ार उन्नीस में हेमंत सोरेन ने भाजपा को हराकर congress और आरजेडी के साथ सरकार बनाई, लेकिन इस बार जनता की नाराजगी और भाजपा की रणनीति ने एनडीए को मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया है। वहीं लोकसभा दो हज़ार चौबीस पर असर क्या रहेगा? maharashtra में जीत के मायने अगर महायुति बहुमत पाती है तो ये भाजपा के लिए नैतिक और रणनीतिक जीत होगी। वहीं ये परिणाम अजित पवार को maharashtra के मुख्यमंत्री के तौर पर स्थापित कर सकता है। maharashtra की अड़तालीस लोकसभा सीटों पर भाजपा को बढ़त मिलेगी। साथ ही झारखंड का प्रभाव, झारखंड में भाजपा की संभावित जीत उसे लोकसभा में मजबूती दे सकती है। जनजातीय क्षेत्रों में भाजपा की पकड़ मजबूत होगी और इंडिया गठबंधन की स्थिति कमजोर हो सकती है। तो ये थी हमारी अब तक की पूरी विस्तृत रिपोर्ट। maharashtra और झारखंड की जनता ने किसे सत्ता सौंपी है और इन परिणामों का भविष्य की राजनीति पर क्या असर होगा, इस पर हमारी नजर बनी रहेगी। तब तक के लिए जुड़े रहिए टीवी द्वापरा के साथ। धन्यवाद।
टीवी द्वापरा, संभवामी युगे युगे। अगर ये प्रोग्राम आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। टीवी द्वापरा के प्रोग्राम्स को हमेशा देखने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं।